हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं बिंटू सर आप सभी का Mission Online Classes के यूट्यूब चैनल पर welcome करता हूं। दोस्तों, आप सारे जानते हैं आज सैटरडे है और आज आ, टेस्ट कोड तीन आ, मिशन का तीसरा टेस्ट लिया गया है इस सैटरडे को, जो कि हरियाणा HSSC CET के पैटर्न पे था और एनटीए बेस हमारा टेस्ट था। आप इस टेस्ट में देख सकते हैं वन आवर का टेस्ट था, वन आवर और थर्टी मिनट का, और इसमें कुल पर्सन कितने, 95 इसमें पर्सन है और अधिकतम पर्सन इसमें कितने हैं, अधिकतम पर्सन इसमें 95 है। देखेंगे अधिकतम पर्सन जो है 95 है। और आगे बढ़ते हैं, देखो आगे बढ़ते हैं, इसमें कुछ यहाँ पे निर्देश दिए गए हैं दोस्तों, निर्देश फॉलो करने थे आपको। निर्देश क्या है एक बार मैं जल्दी जल्दी से पढ़ लेता हूं कि इसमें पिचानवे परसेंट है, एक सही उत्तर के लिए एक गलत अंक है, गलत उत्तरों के लिए ऋणात्मक अंक नहीं है, प्रश्न पत्र को हल करने से पहले कृपया जांच ले। ये सारी आप इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद में पेपर देना। और Mission Institute Rohtak gate Bhiwani आप देख सकते हैं, Mission Institute Rohtak gate Bhiwani में ये पेपर ऑर्गेनाइज करवाया गया आज है। और अगली बार किसी को अगर इस पेपर में रजिस्ट्रेशन कराना है तो कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ दिए हैं, आप इन नंबर पे दे करके और पेपर के लिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अगले सैटरडे को फिर से यहाँ पे टेस्ट होगा। और मैं आपको बता दूं इसमें हरियाणा सीईटी, एसएससी और railway, banking, defence, Agniveer, Chandigarh police, इन सभी की कोचिंग यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाती है दोस्तों। अब चलते पेपर के सॉल्यूशन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन जो है वो जीएस से पूछ लिया गया है। पहला क्वेश्चन आप पढ़ सकते हैं कि सीजी की एक रेखीय स्थिति है, वो ऑप्शन दिए हैं, ए ऑप्शन है सूर्य चंद्रमा, बी है चंद्रमा पृथ्वी और सी है सूर्य चंद्रमा पृथ्वी। तो आप देख सकते हो इसका आंसर क्या बनेगा, सी ऑप्शन बन जाएगा। ओके, अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या है, अल्बर्ट झील कहाँ है? इसके लिए ऑप्शन क्या क्या है, अमेरिका है, फिनलैंड है, रूस है और युगांडा और कांगो है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या बनेगा, डी ऑप्शन बन जाएगा। यहाँ पे ये अल्बर्ट झील है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, चिपको आंदोलन कब हुआ था? इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, मैं सीधा आपको आंसर बता देता हूं दोस्तों, इसका आंसर बनेगा उन्नीस सौ तिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी थ्री में चिपको आंदोलन हुआ था। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, सप्त सैंधव क्षेत्र आर्यों का मूल निवास स्थान किसने बताया? तो मैं आपको बता दूं इसके लिए जो आपका आंसर रहेगा वो डी रहेगा। डॉक्टर अविनाश चंद्र जो है इन्होंने आर्यों का मूल निवास स्थान बताया था सप्त सैंधव क्षेत्र को। ठीक है, अगले पे चलते हैं, अगला देखते हैं, वैदिक काल में यहाँ पे धान्य शब्द किससे संबंधित है? धान्य ये यहाँ पे दोस्तों धान्य है, धान्य शब्द किससे संबंधित है? ठीक है, तो ये किससे रिलेटेड है, अनाज से रिलेटेड है ये। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
अनासक्ति योग पुस्तक के लेखक, अनासक्ति योग पुस्तक के लेखक क्या है, इसके लिए आंसर को टिक कर लेंगे जल्दी से। अनासक्ति योग पुस्तक के जो लेखक है वो हमारे महात्मा गांधी है। कौन है? महात्मा गांधी। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। सेवन क्वेश्चन क्या है? संसद के संयुक्त अधिवेशन में किसी विधेयक पर निर्णायक, निर्णायक मत देने का अधिकार किसे होता है? संसद के संयुक्त अधिवेशन में किसी विधेयक पर निर्णायक जो मत होगा वो देने का अधिकार किसे होता है? तो मैं आपको बता दूं, लोकसभा का जो अध्यक्ष है, स्पीकर बोलते हैं, है ना, स्पीकर को ये निर्णायक मत देने का अधिकार होता है दोस्तों। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखो क्वेश्चन नंबर आठ पर आ गए। निम्नलिखित में से किस समिति की रिपोर्ट में लोकपाल और लोकायुक्त संस्थाओं की स्थापना की सिफारिश की गई? दोस्तों इसके लिए आपका आंसर क्या बनेगा? चार ऑप्शन दिए है, गोरवाला रिपोर्ट है, द एप लेबे रिपोर्ट है, अशोक मेहता समिति है। तो इसके लिए आंसर बनेगा ए ऑप्शन, यानी कि प्रथम प्रशासनिक सुधार समिति। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। निम्नलिखित में से कौन से जोड़े का सही मिलान किया गया है? और जो दोस्त पहली बार चैनल को देख रहे हैं और क्वेश्चन देख रहे हैं, एक बार है ना कमेंट में आंसर दें, कमेंट में आंसर दें। अगर आपको कोई और डाउट रहता है या क्वेश्चन से रिलेटेड कोई क्यूरी रहती है, कमेंट में जल्दी से टाइप कर दे भाई। अब चलते हैं सी ऑप्शन पे। जो ये क्वेश्चन, इसका आंसर क्या है? सही मिलान करने के लिए बोल रहा है, तो इसका सही मिलान क्या आ जाएगा, नोट कर लेंगे। एडीएम जबलपुर केस जो है उसमें क्या था, आपातकाल में नागरिकों को अधिकार, ये हमारा केस था, तो इसमें सही मिलान वाला जो ऑप्शन है वो आपका सी हो जाएगा। अब चलते हैं टेंथ क्वेश्चन पे। दसवां क्वेश्चन क्या है? बेहिसाब धन का उपयोग किसी उत्पाद उत्पादन कार्य करने में सरकार ने योजना शुरू की है। कौन सी योजना सरकार ने शुरू की थी? तो आपका आंसर जो है, मैं सीधा आंसर पे आता हूँ, चार ऑप्शन आप पढ़ सकते हैं। रिसर्जेंट इंडिया बाइंड से भविष्य निधियां, और ये आंसर आपका नहीं होगा, ठीक है। इसका आंसर क्या बनेगा? बी आंसर बनेगा। ओके, क्या आंसर बनेगा? बी। दोस्तों अगले पे चलते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, इलेवेंथ क्वेश्चन है, भारत में क्वेश्चन क्या देखो, भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी स्तर पर प्रतिवर्ष कौन प्रकाशित करता है? ठीक है, ऑप्शन देख सकते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक, नीति आयोग है, वाणिज्य मंत्रालय है, और इसके साथ में आपका वित्त मंत्रालय है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? वित्त मंत्रालय आ जाएगा। तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर बारह साइंस से रिलेटेड है। मैं साइंस वाले सर को बुलाना चाहूंगा कि वो इसके बारे में डिटेल से बताएंगे, साइंस वाले सर को, ठीक है। साइंस वाले सर आ जाते हैं, साइंस वाले सर, उसके बाद आपको सॉल्यूशन करवाएंगे।
क्वेश्चन ये है, समतल दर्पण की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन से कोण आपस में बराबर होते? दोस्तों इसमें आप देखो, ये है, एक तो है, क्या है इसमें, इसमें एक तो दिया है आपतन कोण, इसको बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंट, जो रे आती है वो हो जाएगी। अपवर्तन कोण जो है, यानी कि एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएँगे, मीडियम चेंज हो जाएगा दोस्तों, मीडियम चेंज हो जाएगा तो प्लेन भी चेंज हो जाएगा, प्लेन चेंज हो जाएगा, ठीक है। तीसरा है परावर्तन कोण, यानी कि एक ही प्लेन में इंसिडेंट रे आएगी और उसी प्लेन में रहेगी, यानी कि इंसिडेंट रे जो है और ये परावर्तन कोण जो है, ये दोनों आपतन कोण, इसका जो एंगल बनेगा और इसका जो एंगल बनेगा दोनों ही इक्वल होंगे, यानी कि सेम उसमें होंगे। समतल दर्पण की स्थिति में कौन से कोण आपस में बराबर होते हैं, तो इसका आंसर क्या बनेगा, केवल एक व तीन, यानी आपतन कोण और परावर्तन कोण। अगले पे चलते हैं। उपग्रह, कृत्रिम उपग्रह के जरिए संचार के लिए किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? सूक्ष्म तरंगे, रेडियो तरंगे, एएम दस सोलह की पावर क्रम आकृति की आवृत्ति है। तो उपग्रह के जरिए संचार के लिए सूक्ष्म तरंगों का प्रयोग किया जाता है। इसका आंसर क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा, ठीक है। अगले, अगले पे चलते हैं। सिल्वर नाइट्रेट के साथ अपनी अभिक्रिया में सी टू एच टू क्या दिखाता है? सी टू एच टू कैसा गुणधर्म दिखाता है, यानी कि प्रॉपर्टी के बारे में जिक्र किया है इसने, इसने प्रॉपर्टी के बारे में जिक्र किया है। तो मैं आपको बता दूँ ये एसिडिक प्रॉपर्टी दिखाता है, यानी इसका अम्लीय गुणधर्म हो जाएगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे दोस्तों। video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दे ताकि सारे दोस्त है इस पेपर का लाइव आंसर की देख सके दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, कौन सा कथन सही है? क्या मोनेरा बहुकोशिकीय होते हैं, ये दिया है। प्रोटिस्ट सदैव बहुकोशिकीय होते हैं, ये दिया है। कवक प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं करते, बिल्कुल सही है। इसके लिए आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, बिल्कुल सही। कौन सा कथन सही है? कवक जो है, फंगी जो है, do not perform the photosynthesis process, इस प्रोसेस को फंगी यानी कवक नहीं करते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 69 पे। 69 क्या है? जानुफलक का दूसरा नाम क्या है? अनदर नेम ऑफ जानुफलक, अनदर नेम ऑफ जानुफलक यानी कि जानविका। बी ऑप्शन देख सकते हैं दोस्तों, बी ऑप्शन जो है जानविका, जानुफलक का दूसरा नाम है। कौन सा है? जानविका। ओके, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे। क्वेश्चन नंबर 17 क्या देखो आप, क्वेश्चन नंबर 17 है, ड-, अ, डंबेलाकार द्वार कोशिकाएँ किसमें होती हैं, है ना? मूंगफली, चना, गेहूँ और आम। तो दोस्तों इसका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा? गेहूँ बनेगा, यानी वीट बनेगा। क्या बनेगा? वीट। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 8 ग्राम ऑक्सीजन में अणुओं की संख्या की गणना करें। 8 ग्राम ऑक्सीजन में अणुओं की स-, संख्या की गणना करें, मतलब कि क्या है, मॉलिक्यूल जो है, मॉलिक्यूल की नंबर बताने हैं, कितने मॉलिक्यूल होंगे किसमें, 8 ग्राम ऑक्सीजन में, 8 ग्राम ऑक्सीजन में मॉलिक्यूल कितने होंगे, तो आप आंसर नोट कर लेंगे दोस्तों। इसमें, अ, मॉलिक्यूल होंगे one point five one into ten raise to power twenty three, है ना, 23, ये ऑप्शन हो जाएगा ये। ओके, अब चलते हैं अगले पे। अमोनियम सल्फेट का सूत्र क्या? अमोनियम सल्फेट नाम से पता लग रहा है, अमोनिया यानी N H four, N H three ammonia gas होती है। अमोनियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, N H four two S O four. ठीक है, अगला क्वेश्चन है बीटल किसकी नस्ल है, यानी अगला क्वेश्चन जो है कौन से टॉपिक से ले लिया आपका, एग्रीकल्चर वाले से, एनिमल हस्बेंड्री वाले टॉपिक से ले लिया भाई। बीटल किसकी नस्ल है, तो मैं आपको बता दूं जो बीटल जो है वो बकरी की नस्ल है। किसकी नस्ल है? बकरी की नस्ल है। अगले क्वेश्चन पे चलते भाई। लंगड़ा बुखार रोग, लंगड़ा बुखार रोग किससे संबंधित है? इसके लिए चार ऑप्शन दिए भाई, ऊंट, घोड़ा, बकरी, ऊंट, घोड़ा, बकरी और गाय। तो आप बत-, आप इस पे टिक कर देंगे कि आपका आंसर क्या हो जाएगा, गाय। लंगड़ा बुखार रोग जो है गाय से संबंधित दोस्तों। अगले में डब्ल्यूसीसी किसकी कसम, किस्म है? गवार, मूंगफली, सरसों, बाजरा। तो ये किसकी किस्म है? ये बाजरे की कसम, किस्म हो जाएगी। ओके, ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते भाई। अगला क्वेश्चन है बड, बड नेक्रोसिस रोग क्या है, अ, किससे संबंधित है, मतलब रिलेटेड किससे है, डिजीज किसकी है ये? तो ये मूंगफली की डिजीज आ जाएगी। अब चलते हैं 24 पे। आर्सेनोपाइराइट जो है खनिज पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? ठीक है, आर्सेनोपाइराइट मिनरल की जिक्र हो रहा है, मिनरल कहाँ पाया जाता है? गुरुग्राम में पाया जाता है। सी ऑप्शन पे टिक कर देंगे सारे साथी, जल्दी से टिक करें भाई। ठीक है, और अगर आप हरियाणा सिटी के लिए क्रैश कोर्स, अ, की अगर बात कर रहे हैं तो ये एड्रेस दिया गया है, अपने INSTITUTE है MISSION INSTITUTE रोहतक BHIWANI, और कॉन्टैक्ट नंबर दिया है। अगर आपको रिसेंटली कोई कोर्स ज्वाइन करना है तो आप यहाँ आ सकते हैं, यहाँ मतलब अच्छी तरीके से आपको तैयारी करवाई जाएगी, बहुत ही बेहतरीन स्टाफ है। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन,
अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, कृत्रिम मौसम उत्पन्न करने के लिए करने में काम आने वाला उपकरण को क्या कहते हैं ना। तो चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं भाई, साइक्लोट्रॉन, क्रायोमीटर, हाइग्रोमीटर और साइट्रोट्रॉन, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, साइट्रोट्रॉन। ठीक है, चलो भाई अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 क्या दे रखे हैं आपके सामने, हरियाणा गोवंश संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ है ना। तो चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, 19 नवंबर 2015, 22 सितंबर 2015, 25 दिसंबर 2015 और 19 जुलाई 2015, है ना। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही हो जाएगा भाई, 19 नवंबर 2015 भाई, ठीक है। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 27 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 क्या दे रखा भाई कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग दिल्ली अधिवेशन में स्वागत समिति के अध्यक्ष कौन थे? किसके अध्यक्ष पूछा? स्वागत समिति के अध्यक्ष कौन थे? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। पहला ऑप्शन है पट्टाभि सीतारमैया, भीमसेन, ऑप्शन नंबर सी है आपका दीनबंधु गुप्ता और ऑप्शन नंबर डी है आपका पीरज़ादा मोहम्मद हुसैन, है ना। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा भाई आपका? पीरज़ादा मोहम्मद हुसैन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा भाई, ठीक है। चलो भाई अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 का आप सभी के सामने क्या दे रखा है भाई कि पद्मावत महाभारत हरियाणा के किस सांगी की रचनाएं हैं? पद्मावत महाभारत हरियाणा किस सांगी की रचनाएं हैं? चार ऑप्शन आप सभी के सामने दे रखे हैं भाई कि गोवर्धन सासवंत, बंसीलाल, बालक राम और है समरूप चंद, है ना। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा भाई? समरूप चंद की रचनाएं ही, है ना। किसकी रचनाएं है? समरूप चंद की। तो ऑप्शन नंबर डी, डी बिल्कुल सही हो जाएगा भाई, है ना। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 29 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 क्या आपके सामने कि खद्दर के कपड़े पर फूल छपा घाघरा क्या कहलाता है? खद्दर के कपड़े पर फूल छपा घाघरा क्या कहलाता है? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, दामन, बोरडा, ले है और घाघरी, है ना। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा, बोरडा। चलो क्वेश्चन नंबर 30 पर चलते हैं भाई। 30 का क्वेश्चन नंबर क्या है कि बाबा भगवान दास का मेला कहाँ लगता है? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, महेंद्रगढ़, गुरुग्राम, रेवाड़ी और फरीदाबाद, है ना। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। तो साथियों कहाँ पर लगता है ये मेला? आपका option number C Rewari, Rewari के अंदर ये मेला लगता है भाई। चलो भाई अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 का आपके सामने क्या दे रखा है कि ज्योति समाचार पत्र कब प्रकाशित किया गया भाई, है ना। कि ज्योति समाचार पत्र कब प्रकाशित किया गया था? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। पहला ऑप्शन है 1930, ऑप्शन नंबर बी है आपका 1925, ऑप्शन नंबर सी है आपका 1928 और ऑप्शन नंबर डी है आपका 1923, है ना। तो सही जवाब कौन सा हो जाएगा भाई? 1928 को ज्योति समाचार पत्र है उसको प्रकाशित किया गया था भाई, ठीक है। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 32 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 32 क्या दे रखा है? हरियाणा उर्दू अकादमी की स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों ये, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में रिपीट होता है ये क्वेश्चन। हरियाणा उर्दू अकादमी की स्थापना कब हुई? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। पहला ऑप्शन है 14 सितंबर 1985 है, दूसरा ऑप्शन है आपका 22 दिसंबर 1985, ऑप्शन नंबर तीन है आपका तेईस जुलाई उन्नीस सौ पिचासी और ऑप्शन नंबर डी है आपका एक अगस्त उन्नीस सौ पिचासी, है ना। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बाईस दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर तैंतीस का आप सभी के सामने क्या दे रखा है? क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, हिसार में हिरण पार्क की स्थापना कब हुई थी? तो हिसार में हिसार में हिरण पार्क की स्थापना कब हुई थी? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। पहला ऑप्शन उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ सतासी और उन्नीस सौ पिचासी। तो कब हुई थी वही स्थापना? हिसार में हिरण उद्यान की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पिचासी को, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा भाई, उन्नीस सौ पिचासी को स्थापना हुई थी, है ना। चलो भाई अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, क्वेश्चन नंबर चौंतीस क्या दे रखे आपके सामने कि जींद रियासत में गजपत सिंह का शासनकाल था, है ना। जींद रियासत के अंदर गजपत सिंह का शासनकाल क्या था भाई, ये बताना भैया मैंने, है ना। तो चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, सात सौ छियासी से आठ सौ तेरह, आठ सौ सोलह से आठ सौ बाईस तक है। ऑप्शन नंबर बी है आपका सात सौ तिरसठ से सत्रह सौ छियासी तक है और ऑप्शन डी है अठारह सौ बाईस से अठारह सौ चौंतीस। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा भाई? ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ तिरसठ से सत्रह सौ छियासी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर पैंतीस पर चलते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या है? हरियाणा में सखी सेंटर की शुरुआत कहाँ से हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये करंट का क्वेश्चन है। हरियाणा में सखी सेंटर की शुरुआत कहाँ से हुई? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। पहला ऑप्शन आपका पंचकूला है, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका गुरुग्राम है, ऑप्शन नंबर सी आपका फरीदाबाद है और ऑप्शन नंबर डी आपका करनाल है ना। तो इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा करनाल। कहाँ पर स्थापना हुई थी? करनाल में हुई थी। क्वेश्चन नंबर छत्तीस पर चलते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर छत्तीस क्या दे रखा है? काकरोई सूक्ष्म जल विद्युत परियोजना की क्षमता कितनी है भाई, है ना। कि काकरोई जो सूक्ष्म परियोजना है जल विद्युत परियोजना, उसकी क्षमता कितनी दे रखी है भाई? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, 600 मेगावाट, 300 मेगावाट, 1200 मेगावाट या 1500 मेगावाट। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी 300 मेगावाट हो जाएगा। चलो भाई अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस आप सभी के सामने है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सरदार सिंह किस खेल से संबंधित है? सरदार सिंह किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन सभी के सामने हैं, कुश्ती है, कबड्डी से, हॉकी से, निशानेबाजी से, है ना। तो भाई सरदार सिंह किससे संबंधित है? ये हॉकी से संबंधित है, ठीक है, हॉकी के खिलाड़ी हैं भाई। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा भाई। चलो क्वेश्चन नंबर अड़तीस पर चलते हैं। अड़तीस नंबर क्या कह रहा है? मेवात जिले का क्षेत्रफल कितना है? मेवात जिले का क्षेत्रफल कितना है? चार ऑप्शन आप सभी के सामने दे रखे हैं। पहला ऑप्शन है आपका पंद्रह सौ सात किलोमीटर स्क्वेयर, वर्ग kilometre square, option number B 1530, option number C है 1745 और ऑप्शन नंबर डी है आपका सत्रह सौ अड़सठ, है ना। तो इसका सही जवाब कितना हो जाएगा? 1507, है ना। ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 39 क्या कहता है भाई? क्वेश्चन नंबर 39 क्या कहता है? हरियाणा में वनस्पति वन योजना कब लागू की गई? कौन सी योजना कह रहा है भाई ये कि वनस्पति वन योजना है वो कब लागू की गई है? तो पहला ऑप्शन आप सभी के सामने क्या दे रखा है? 1 नवंबर 2004। कौन सा दे रखा है कि सर 1 नवंबर 2004 को हुई थी या 1 नवंबर 2003 को हुई थी? ऑप्शन नंबर सी है 1 सितंबर 2004 को हुई थी या 1 सितंबर 2003, है ना। तो कब हुई थी वही वनस्पति योजना, कब लागू की गई थी ये योजना? ये योजना आपकी एक नवंबर, एक नवंबर 2003 को लागू की गई थी, ठीक है। कब की गई थी? 1 नवंबर 2003 को। क्वेश्चन नंबर 40 पर चलते हैं भाई। बीर शिकारगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीट हो जाता बार बार एग्जाम के अंदर। बीर शिकारगाह है वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, सिरसा है, झज्जर है, कुरुक्षेत्र है और पंचकुला है ना। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी पंचकुला हो जाएगा। कहाँ पर स्थित है ये? पंचकुला के अंदर स्थित है। चलो क्वेश्चन नंबर 41 पर चलते हैं। 41 क्वेश्चन नंबर क्या कहता है? हरियाणा राज्य के मोरनी क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? हरियाणा राज्य के मोरनी क्षेत्र है जो, वहां पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। पहला ऑप्शन है कछारी, दूसरा है दलदली, तीसरा है दोमट मिट्टी और फोर्थ ऑप्शन कौन सा है? पथरीली। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कि कौन सी मिट्टी पाई जाती है? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, पथरीली मिट्टी पाई जाती है भाई, है ना। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 42 आपके सामने। क्वेश्चन नंबर 42 क्या कहता है? हरियाणा के किस भाग में सबसे कम वर्षा होती है? हरियाणा का ऐसा कौन सा भाग है जिसके अंदर सबसे कम वर्षा होती है, ये बताना भाई हमें, है ना। तो चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, उत्तर पूर्वी भाग, दक्षिण पूर्वी भाग या उत्तर पश्चिमी भाग या दक्षिण पश्चिमी भाग। तो किस भाग के अंदर सबसे कम वर्षा होती है भाई? तो दक्षिण पश्चिम भाग ऐसा भाग है जिसके अंदर कम वर्षा होती है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43 क्या कहता है भाई कि यमुना नदी से ओखला बैराज से कौन सी नहर निकाली गई है? यमुना नदी से ओखला बैराज से कौन सी नहर निकाली गई है? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, गुरुग्राम नहर, जवाहरलाल नहर, पूर्वी यमुना नहर या पश्चिमी यमुना नहर, है ना। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट गुरुगांव नहर निकाली गई है। कौन सी नहर निकाली गई है? गुरुग्राम नहर निकाली गई है ओखला बैराज से। चलो क्वेश्चन नंबर 44 पर चलते हैं।
फोर्टी फोर क्वेश्चन क्या दे रखा भाई? हाल ही में पूरे भारत में सर्वाधिक दूध देने का रिकॉर्ड बनाने वाली मुर्रा नस्ल की भैंस रेशमा हरियाणा के किस जिले से संबंधित है, है ना, जिसे भाई काला सोना भी कहा जाता है ना। तो चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, सिरसा है, पानीपत है, भिवानी है, कैथल है। तो कहाँ से प्राप्त, कहाँ से मिली है ये? ये है आपकी कैथल जिले से संबंधित है। कहाँ से संबंधित है? कैथल जिले से। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलो भाई अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 आप सभी के सामने क्या दे रखा है? 45 क्वेश्चन नंबर है, 19 मार्च 2022 को S, S C S sports award, S C S sports award में खेलों को बढ़ावा देने के लिए किसे श्रेष्ठ राज्य का दर्जा दिया गया है भाई? कौन से राज्य को सर्वश्रेष्ठ राज्य का दर्जा दिया गया श्रेष्ठ? तो चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। उत्तराखंड है, ऑप्शन नंबर बी है आपका हरियाणा है, ऑप्शन नंबर डी है आपका कर्नाटक है, ऑप्शन नंबर डी है आपका मध्य प्रदेश। तो किस राज्य में दर्जा दिया है भाई ये? ऑप्शन नंबर बी हरियाणा। कौन से राज्य को दिया गया है भाई? हरियाणा को दिया गया है भाई, है ना। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 46 पर चलते हैं। 46 क्या है भाई? 8 मार्च 2022 को हरियाणा की किस महिला को नारी शक्ति पुरस्कार 2021 सम्मानित किया गया था? करंट का क्वेश्चन है भाई आपका, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। तो भाई चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। सविता पुनिया है, ऑप्शन नंबर बी है आपका पूजा शर्मा है, ऑप्शन नंबर सी है वंदना, ऑप्शन नंबर डी है आपका सुप्रिया, है ना। तो वही किसको सम्मानित किया गया भाई नारी शक्ति पुरस्कार से? तो भाई पूजा शर्मा को किया गया सम्मानित। किसको सम्मानित किया गया है? पूजा शर्मा को। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 47 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 क्या कहता है कि इनमें से कौन सा विकल्प सही नहीं है, ठीक है ना, कौन सा विकल्प सही नहीं है, ठीक है। तो भाई चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। अध्यक्ष विश्व बैंक है, विश्व बैंक का अध्यक्ष कौन है भाई? डेविस मालपस है, बिल्कुल सही है भाई। फिर अध्यक्ष एनडीबी का अध्यक्ष, ठीक है, इसका कौन है? मार्कोस ट्रायोजो है। ऑप्शन नंबर सी है आपका अध्यक्ष ईसीबी है, इसका क्रिस्टीन लगार्डे है, है ना। तो वही ऑप्शन नंबर डी है आपका महानिदेशक आईएलओ, आईएलओ का महानिदेशक कैथरीन रसेल, ये नहीं है भाई आपका, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल गलत हो जाएगा भाई, ये हमारा सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 48 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 क्या कहता है भाई कि हाल ही में थ्री डी प्रिंट आंख लगवाने वाली दुनिया का पहला व्यक्ति कौन बना है? दुनिया का पहला व्यक्ति कौन बना है भाई जिसने थ्री डी प्रिंटेड आंख लगवाई है? तो उसका क्या नाम हो जाएगा भाई? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं। पहला ऑप्शन है Steve Burgess, Verge, option number B Johnson है, ऑप्शन नंबर सी है आपका अब्दुल है, ऑप्शन नंबर डी है आपका वेणुगोपाल। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा भाई? स्टीव वर्जे, है ना। ये ये पहला व्यक्ति है भाई दुनिया का जिसने थ्री डी आंख लगवाई है, है ना। चलो भाई क्वेश्चन नंबर अगले क्वेश्चन पर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई? क्वेश्चन नंबर 49 क्या कहता है? हाल ही में किसी नासा की जेट प्रोपल्स लेबोरेटरी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है भाई? चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं कि जेट प्रोपल्स लेबोरेटरी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है। पहला ऑप्शन है John Marshall, option number B है Lori Leshin, option number D है आपका स्टीवर्ड और ऑप्शन नंबर डी है आपका हैरिंसबर्ग। कौन सा ऑप्शन है? हैरिंसबर्ग। तो भाई कौन सा अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? लोरी लेसिन को अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा भाई। चलो क्वेश्चन नंबर 50 पर चलते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर 50 क्या कहता है कि टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 के प्राप्तकर्ता कौन थे? टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 के प्राप्तकर्ता कौन थे? ऑप्शन आपके सामने है भाई। पहला है Roger Penrose, option number B है James Peebles, option number C है Arthur Ashkin, option number D है भाई फ्रैंक विलजैक, है ना। तो भाई ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कौन सा जवाब सही हो जाएगा? Option number D.
Question number इक्यावन है, 51, the struggle for police reform पुस्तक की लेखिका कौन है? सीधा आंसर पे बात करते हैं। इनके लेखक हैं प्रकाश सिंह। 52, हाइब्रिड कंप्यूटर मिश्रण क्या है? सीधा आंसर पे बात करते हैं, analogue digital, analogue plus digital दोनों का कॉम्बिनेशन है, दोनों का मिक्सचर है। अब चलते हैं एम एस वर्ड विंडो को दो या अधिक भागों में बांटने की विधि को क्या कहते हैं। अब इसने यहाँ पे देखो इंग्लिश में ही आंसर दे दिया इसने, इसने खुद कह दिया स्प्लिट करना है, स्प्लिट करना है तो स्प्लिट विंडो कहा जाएगा ना। अगर आपने इंग्लिश मीडियम वाले क्वेश्चन को पढ़ा तो आराम से कर देंगे। अगला क्वेश्चन है सी प्लस प्लस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो कमांड आप सोचो क्या आएगी, कमांड आएगी इसके लिए वो आएगी कंट्रोल एफ नाइन। क्या आएगी command? Control F nine. Fifty five है लाइनेक्स निम्नलिखित में से कौन सा कैसा ऑपरेटिंग सिस्टम है? ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम बताना है लाइनेक्स। तो ये मल्टी यूजर भी है, सिंगल यूजर भी है, मल्टीटास्किंग भी है, यानी कि आप कह सकते हो ऑल ऑफ दीज, ये सारे के सारे ही इसके प्रॉपर्टीज हैं। अब फिर से सी प्लस प्लस पे आ गया क्वेश्चन कि सी प्लस प्लस कैसी लैंग्वेज है, ये अननेसेसरी है, डेवलप्ड है, मशीन है या ऑब्जेक्ट। ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। 57 है, ए एस सी डबल आई में कैरेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं। कितने कैरेक्टर इसमें क्रिएट किए जा सकते हैं? इसमें कैरेक्टर की क्रिएट किए जा सकते हैं 256 है ना, 256 यानी सी ऑप्शन। अब चलते हैं, ये देखना बच्चों, ये क्वेश्चन है, इसको बाइनरी कोड अगर देंगे 35, ये जो है 35 बेस 10 है, इसको बाइनरी कोड अगर हम देंगे तो मैं सीधा आंसर पे जाऊंगा कि जो ए ऑप्शन दिया गया है ना 1 0 0 0 और 1 1, ये इसके लिए आपका राइट आंसर होएगा। 59 पे चलते हैं। 59 क्या है, कंप्यूटर का फिर से एक क्वेश्चन है। यूएसबी टाइप सी जो होती है, सी पोर्ट जो होती है, उसमें कितनी पिन होती हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का आप आराम से नोट कर लेंगे, इसमें 24 पिन होती हैं, 24 इसका आंसर आ जाएगा। हाउ मेनी पिन, तो क्या हो जाएगा 24 पिन। अब चलते हैं, एक और क्वेश्चन आया, यूनिकोड में कितने बिट होते हैं? तो आप इसको भी नोट कर लेंगे। यूनिकोड में हाउ मैनी बिट इसने दिया है, तो इसमें 8 बिट आ जाएंगे। कितने बिट आ जाएंगे? 8। अब क्वेश्चन पे चलते हैं 61 पे। 61 में दिया है एक निबल में कितने बाइनरी बिट्स होते हैं, यानी कि बाइनरी बिट की संख्या बतानी है। तो आप देख सकते हैं ऑप्शन जो ए है इसके लिए सही हो जाएगा, इसमें 4 बाइनरी बिट हो जाएंगे। अब मैथ का क्वेश्चन आ गया है। मैथ का क्वेश्चन आप देख सकते हैं, हिंदी में पढ़ ले इंग्लिश में। जब किसी बहुपद को बहुपद यानी बाइनोमियल पी एक्स को एक्स माइनस वन से और फिर एक्स माइनस टू से डिवाइड किया जाएगा, विभाजित किया जाएगा, तो शेषफल एक इससे इससे डिवाइड करेंगे तो 5 शेषफल आएगा, एक्स माइनस दो से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर 7 आएगा। फिर इसने कहा शेषफल क्या बचेगा जब पी एक्स को एक्स माइनस वन और एक्स माइनस टू से डिवाइड किया जाएगा, है ना। तो इसको सोल्व कर लेना आप, और अगर आपको नहीं आता है तो आप Mission Institute रोहतक गेट पे आ सकते हो कोचिंग के लिए, यहाँ पे आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन करवाए जाएंगे, ठीक है। 63 पे आते हैं। 63 क्या है देखो, ट्रायंगल का क्वेश्चन है, ट्रायंगल पी क्यू आर है, इसमें पी टी जो है एंगल पी का, पी एंगल का जो क्या है बाइसेक्ट करता है, समद्विभाजित करता है, दो बराबर भागों में बांटता है। पी क्यू दिया है, पी आर दिया है, क्यू आर। तो इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे तो क्यू आर के मध्य बिंदु से टी बिंदु की जो दूरी बनेगी वो 2 यूनिट बनेगी, 2 सेंटीमीटर बनेगी। इस क्वेश्चन को भी आप कर लेना। 64 क्या है, 64 में आया है आर त्रिज्या के एक गोले की धातु को पिघलाकर एक मोटाई ए और बाहरी त्रिज्या बी के खोखले बेलन को खोल में डाला जाता है। मतलब कि सिलेंडर है ये, कैसा सिलेंडर है ये? ये होलो सिलेंडर है, होलो सिलेंडर में डाला जाता है। तो इसकी लंबाई ज्ञात करें। इसमें हमने ये मान लिया धातु कोई भी नष्ट नहीं हुई है, तो इसके लिए आपका आंसर क्या बनेगा? ए बनेगा, फोर आर क्यूब अपॉन में three A into two B minus A. अब चलते हैं सिक्सटी फाइव पे। 81 सेंटीमीटर, 64 सेंटीमीटर, 9 सेंटीमीटर माप के एक घनाभ यानी क्यूबॉइड उसको पिघला करके 12 सेंटीमीटर आकार के छोटे घन बनाए जाते हैं। इस प्रकार बने छोटे घनों की संख्या क्या आएगी? नंबर ऑफ क्यूब बताएँगे, नंबर ऑफ क्यूब बताएँगे इसमें, तो 27 इसमें नंबर ऑफ क्यूब आ जाएँगे। अब क्वेश्चन नंबर 66 पे चलते हैं। इसने दिया है दो अंकों की एक संख्या के अंकों का जोड़ 14 14 है। अगर इसमें 36 जोड़ा जाता है तो अंकों का स्थान आपस में क्या हो जाता है? बदल जाता है। दोनों अंकों में से छोटा अंक कौन सा है? ठीक है, तो इसका आंसर आ जाएगा बी, बी ऑप्शन इसका आंसर बन जाएगा। अब चलते हैं 67 पे। बी के मुकाबले ए की आय पचास रुपये ज्यादा है। जो कमाता है बी जो कमाता है वह सी का एक से एक बटे तीन है। सी की कमाई डी से दस परसेंट ज़्यादा है और ई की आय डी से बीस रुपये अधिक है। यदि सभी पाँच व्यक्तियों की कुल आमदनी की बात की जाए पचपन सौ रुपये है, तो ए की इनकम क्या है? इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। आंसर आप देख सकते हैं, आप अपनी आंसर की मैच कर सकते हो। वन थ्री सेवन जीरो इसका आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं मिक्सर वाले क्वेश्चन से लिया गया है। मिक्सर वाला क्वेश्चन क्या है आप सारे पढ़ सकते हैं कि इसमें ताज़े फल में पानी की मात्रा 68% दी है, सूखे फल में 20% दी है। इसने कहा 100 किलो, 100 किलो से कितने किलो ताज़े फलों से कितने सूखे फल बनाए जा सकते हैं। सोल्व कर लेना क्वेश्चन को, सोल्व करोगे तो इसका आंसर 40 आ जाएगा, है ना। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन 69, तीन समान ग्लास में पानी के मिश्रण भरे गए हैं, है ना। मिक्सर लिया गया है, मिक्सर लिया गया है तीन आइडेंटिकल ग्लासेस में, किसका लिया गया है? स्पिरिट और वाटर का, है ना। Proportion of the quantity of spirit and water in the glasses are as follow. Ratio दिया गया उसमें, पहला जो ग्लास उसमें रेशियो स्पिरिट और वाटर का थ्री फोर है, दूसरे में क्या है फोर फाइव का रेशियो है, अगले में रेशियो क्या फाइव सिक्स का है। Liquid kept in these glasses are poured into a vessel. मतलब क्या हुआ कि तीनों के तीनों ग्लासों को एक बर्तन में, एक पात्र में डाल दिया जाता है। अब डालने के बाद में से जो स्पिरिट और पानी इकट्ठा होएगा उसका रेशियो क्या बनेगा, इस क्वेश्चन को सोल्व कर लेना है। इस क्वेश्चन को सोल्व करोगे तो पता चल जाएगा कि यहाँ पे 920 ग्यारह सौ उनसठ आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 920 ग्यारह सौ उनसठ।
अब चलते हैं सेवेंटी का। सेवेंटी का देखो यहाँ पे एक फॉर्मूला यूज हुआ है, आप देख सकते हैं कौन सा फॉर्मूला यूज हुआ है यहाँ पे, ए की पावर तीन प्लस बी की पावर तीन प्लस सी की पावर तीन माइनस तीन ए बी सी। इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है A, A plus B plus C, फिर हो जाएगा A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. Formula use कर लेंगे, आंसर आएगा दस सी। सेवेंटी वन का क्वेश्चन जो है बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। इस पैटर्न पे क्वेश्चन आता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा नाइन्टी नाइन थाउजेंड, यानी निन्यानवे हज़ार आ जाएगा। अब चलते हैं अगले पे सेवेंटी टू पे। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन जो है इसको इससे डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, इससे डिवाइड करेंगे, अपनी आंसर की मैच कर लेना। आपके कितने आंसर आए हैं आज के पेपर में, सभी साथी कमेंट करके ज़रूर बताएँगे पेपर में कितने क्वेश्चन आए हैं, कितने आंसर आपके सही हैं, कितने गलत हैं। अगला क्वेश्चन है, एक ही जगह पर बीस कबूतर हैं, दस गायें हैं, पंद्रह कुत्ते हैं और कुछ भैंसे हैं, ये सारे इकट्ठे हुए हैं। पैरों की कुल संख्या जो है सिरों की कुल संख्या से एक सौ पच्चीस अधिक है, भैंसों की कुल संख्या क्या है? ठीक है, क्वेश्चन को सोल्व करेंगे, आंसर में टाइप कर देंगे, इसका आंसर आएगा डी, यानी दस आ जाएगा। सेवेंटी फोर दिया है, सेवेंटी फोर देखेंगे, तीन दिए गए विकल्प में से तीन किसी तरह से संगत है और एक समूह बनाते हैं, चारों में से कौन सा विकल्प उस समूह से संबंधित नहीं है। यानी रीजनिंग आपकी शुरू हो चुकी है, रीजनिंग का क्वेश्चन आया है, बाज, चील, गिद्ध और शतुरमुर्ग। तो ये जो शतुरमुर्ग है इस चारों में सबसे अलग है, तो इसका आंसर यही बनेगा। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, आठ व्यक्ति जो है, आठ व्यक्ति है, A B C D E F G H, और एक मेज के चारों ओर के अंदर की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं और इसी क्रम में उनका इसी क्रम में होना आवश्यक नहीं है, क्रम अलग हो सकता है। ए और जी का रिलेशन दिया है, इस क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ के सोल्व कर लेना और कमेंट में इसका आंसर टाइप कर देना भाई, इसका आंसर जी आ जाएगा। और ये सवाल क्या पूछा था, इसने कहा था डी के सामने कौन बैठा है, तो डी के सामने कौन आएगा, डी के सामने जी आएगा। ठीक है, क्वेश्चन सोल्व कर लेना आप। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। किसी कूट भाषा में सक्सेस को लिखा जाता है ये और लवली को लिखा जाता है ये, तो इसने कहा उसी भाषा में एक्सट्रीम वर्ड को क्या लिखा जाएगा, सोल्व कर लेना। डी ऑप्शन में दिया है V Y G S V N V, ये इस क्वेश्चन का आपका आंसर बन जाएगा। ओके, आगे चलते हैं। अगले उसमें आ गया है कि ये जो पेपर है कहाँ लिया गया था, ये पेपर लिया गया था, आप पढ़ सकते हैं, Mission Institute Rohtak gate Bhiwani में लिया गया था। अगर आपको पेपर में अगले सैटरडे को रजिस्ट्रेशन करवाना है तो नंबर दिया गया है, इस पर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अब है चार शब्द दिए गए जिनमें से तीन किसी तरह से एक प्रकार अलग है, उस शब्द का चयन कीजिए। मतलब ये तीनों जो है ये अलग है, डायरिया जो है वो इन सबसे अलग है, मतलब ये तीनों सेम हैं, तो इसमें जो सबसे अलग है वो डायरिया यानी दस्त हो जाएंगे। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नीचे चार संख्या युग्म दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी संदर्भ में समान है और उनमें से एक असंगत है। उस असंगत युग्म का चयन कीजिए। तो इसमें असंगत युग्म जो आपका बनेगा पाँच सौ सैंतालीस दो सौ अट्ठावन, जो कि ये ऑप्शन में दिया गया है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगले में देखेंगे नीचे दिए गए प्रश्नों में दो कथन, उसके बाद में निष्कर्ष, यानी कि कथन निष्कर्ष वाला क्वेश्चन है। कथन ये दिए गए हैं, एक ये है और एक ये, दो कथन दिए गए हैं, दो निष्कर्ष दिए गए हैं। ठीक है, सोल्व कर लेना क्वेश्चन को, आंसर आएगा ए। ठीक है, आंसर को टिक कर लेंगे, आंसर ए आएगा इसका। क्लियर है? ओके, ठीक है। गुणा का अर्थ जोड़ है, भाग का अर्थ घटा है, गुणा और घटा का अर्थ भाग है। तो ये क्वेश्चन दिया गया है, इसको सोल्व करना है। सोल्व साल करके आपका आंसर फोर, फोर सेवन सेवन आ जाएगा। आप टिक कर देना इसको फोर सेवन सेवन को। ओके, वेरी गुड भाई। 81 पे आते हैं। 81 में समीकरण को सही बनाने के लिए किन संकेतों की अदला बदली करनी पड़ेगी भाई। तो इस क्वेश्चन को आप सोल्व करके देखो, इक्वल का अगर करना है तो आपको दो साइन है, दो संकेत हैं, सिग्नल है, उनको अदला बदली करनी पड़ेगी। प्लस और माइनस की आपको अदला बदली करनी पड़ जाएगी। अगले पे चलते भाई, 81 हो चुका है। 81 के बाद आएंगे 82। अब आपकी हिंदी और इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश शुरू हो गई है। जल्दी से इसके आंसर देख लेते हैं। इसने कहा है, इसने कहा है कि समानार्थी शब्दों का मिलान कीजिए। ठीक है, पीयूष है एक साइड, पीयूष का मिलान किससे होगा, विपिन का किससे होगा, पुंडरीक का किससे होगा, मकर ध्वज का किससे होगा। मैं आपको बता देता हूँ कि जो पीयूष जो है वो उसका जो मिलान है वो किससे होगा, सोम से होगा। ठीक है, उसके बाद दूसरा है कि विपिन जो है, विपिन कानन, ठीक है, विपिन कानन इसका समानार्थी शब्द है। उसके बाद अगले पे चलते हैं, पुंडरीक जो है आप देख सकते हैं, पुंडरीक जो उसका समानार्थी शब्द क्या है, नलिन हो जाएगा। उसके बाद आ जाएगा आपका डी में मकर ध्वज जो है, इसका समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा, मकर ध्वज का समानार्थी शब्द आपका बन जाएगा मनमथ। तो ऑप्शन के हिसाब से सी पे जाएंगे, कौन से पे जाएंगे, सी पे जाएंगे। 83 पे चलते हैं। भिखारिन को देखकर पट देत बार बार में कौन सा अलंकार है, तो बार बार आ गया इसमें। ठीक है, इसमें कौन सा अलंकार है, आप इसको आंसर जल्दी से नोट कर देंगे। ठीक है, ये श्लेष अलंकार इसमें आ जाएगा। अब चलते हैं टी फोर पे।
रसोई घर में कौन सा समास है? तत् अविभाव है, तत्पुरुष है, द्विगु है, ठीक है, रसोई के लिए घर, ठीक है, घर के लिए रसोई, तत्पुरुष समास आ जाएगा। 85 पे चलते, सोर सोरठा के प्रथम चरण में कितनी मात्राएँ होती हैं? 11। टिक कर लेंगे आंसर में, टाइप भी करते रहे आपके आंसर क्या आए, कितने मार्क्स आपके आए हैं, कितने क्वेश्चन आपके सही है, टिक करते रहेंगे भाई। दर्प का पर्यायवाची नहीं है इनमें से कौन सा? तिरस्कार, अहंकार, गर्व, स्वाभिमान। दर्प का पर्यायवाची नहीं, स्वाभिमान दर्प का पर्यायवाची नहीं है। निम्न में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए, तो तत्सम शब्द जो है इनमें से अलग करेंगे तो तत्सम शब्द आपका गृहिणी जो है वो एक तत्सम शब्द है। निम्न वाक्य के लिए एक शब्द का चयन कीजिए जो विधि की दृष्टि से ठीक है, उचित है, सही है, सत्य है, वैध है। डी ऑप्शन इसका आंसर आएगा। कौन सा ऑप्शन आंसर आएगा? डी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। इंग्लिश सेक्शन से अगला क्वेश्चन है, इंग्लिश सेक्शन से लिया गया है। एरर बताने हैं इसमें इंग्लिश के 89 से 91 तक, ठीक है। एरिली एरिली सोफी sophisticated person would never be naive enough to drink, that is always right. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, नो एरर आ जाएगा इसमें, इसमें नो एरर आ जाएगा। 90 में not until he reached home he realise that he had lost his wallet. वो जब तक घर नहीं पहुँचा था उसने रियलाइज कर लिया कि वॉलेट खो दिया, तो ठीक है, इसी में एरर आ जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं, the decorations in your house are similar to his house, तो इस पोर्शन में आपका एरर आ जाएगा। और अगला क्वेश्चन मैच कर लेंगे आप जल्दी से। Choose the words which can be substituted for a given sentence, government पे टिक कर देंगे, ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब तीन चार क्वेश्चन आपके रहते हैं, इनको जल्दी से नोट कर लेंगे। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड क्या है, ये है, और इसने दिया है best expresses meaning, best meaning कौन सा फ्रेज दे रहा है, गिव वेंट टू को, नन ऑफ दीज है, इसमें से कोई भी नहीं है। अब चलते हैं 95 है। Select the word group of given words that is most most similar in the meaning to the word capital letter, ठीक है, इसी का मीनिंग दे रहा जो, इसी का मीनिंग सिमिलर मीनिंग दे रहा है ये ड्रेरी, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा एनटीए बेस जो पेपर हुआ सैटरडे को, सैटरडे को एनटीए बेस जो पेपर हुआ Mission INSTITUTE में, वहाँ पे पेपर जो हुआ था उसका सॉल्यूशन दिया गया है। आप दोस्तों video में कमेंट करके बताएँगे कि आपके पेपर में कितने क्वेश्चन सही हैं, कितने क्वेश्चन सही हैं, वो कमेंट करेंगे, ठीक है। और आपको सॉल्यूशन कैसा लगा, आंसर की कैसे लगी, कमेंट में ज़रूर बताएँ, और पेपर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, ठीक है। Good evening everyone. तो बस इस पेपर का सॉल्यूशन आप देख रहे हैं, पेपर क्या था आप देखना चाहेंगे, शुरू से देख लेते हैं पेपर में क्या दिया गया था, पेपर किस चीज़ का था। एक बार मैं फिर से आपको पेपर दिखा देता हूँ।
ये देखेंगे, ये टेस्ट कोड मिशन में लिया गया था ये पेपर, और मिशन थ्री इसका टेस्ट कोड है, और साथ में सही बताया है मिशन वालों ने भी, परिश्रम ही सफलता की कुंजी है। मैक्सिमम 90 मार्क्स का पेपर था, तो ये पेपर आप देख लेना दोस्तों। आज की क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। Okay, thank you.